Hello students, welcome to Blossom online education. So आज से हम स्टार्ट करेंगे न्यूटन्स के Laws of Motion, जिसमें कि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Newton's first law of motion. Okay, so सबसे पहले तो मैं क्लियर कर देता हूँ कि Newton first law of motion होता क्या है। अकॉर्डिंग टू न्यूटन, न्यूटन के अकॉर्डिंग अगर किस कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है तो वो हमेशा ही रेस्ट पे रहेगा जब तक उस पर कोई फोर्स नहीं लगा जाए। मतलब जब तक उस पर जो फोर्स लग रहे हैं, अभी क्या है सारे बैलेंस फोर्स हैं, हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट क्या स्टेशनरी है, मतलब उस पर जो भी फोर्सेस लग रहे हैं वो क्या है, बैलेंस है। अगर आपके उस, आपने उसके फोर्स को अनबैलेंस कर दिया तो ही वो क्या करेगा, मूव करेगा। ये डेफिनेशन होती है। तो न्यूटन के फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है तो वो हमेशा ही रेस्ट पर रहेगा, और अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो हमेशा ही मोशन में रहेगा जब तक उस पर कोई फोर्स जो अप्लाई हो रहा है उसको अपोज करने वाला कोई फोर्स नहीं हो। ओके, मैं रीड कर देता हूँ आपके लिए। As per Newton's first law of motion, a object at rest will continue to be at rest or an object in motion will continue to be in uniform motion in a straight line unless it is acted upon by an unbalanced force. मतलब जब तक उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा तो तब तक वो ऑब्जेक्ट रुकेगा नहीं, अगर रुका हुआ है तो मूव नहीं करेगा। ऐसा इन इजी लैंग्वेज हम लोग बोल सकते हैं stationary object will continue to a stationary and a moving object will continue to be moving in uniform motion if there is no unbalanced force acting on it. समझ में आया? अब कुछ एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। ओके, जैसे एक पहला एग्जाम्पल है, a pen kept on the table will not move itself if we push it the only it, uh, then only it moves. This is because when we push it we apply unbalanced force. अभी क्या हो रहा है, जैसे पेन जब टेबल पे रखे हैं तब ये मोशन में नहीं थे, रेस्ट पे थे। फिर ये जो लड़के ने क्या किया, अपने फिंगर से एक अनबैलेंस फोर्स लगाया, तो उस फोर्स की वजह से क्या हुआ, ये पेन मूव होने लग गए। समझ में आया? अभी इन पे जो फोर्स लग रहा था इस सिचुएशन में वो बैलेंस था, लेकिन अब क्या लग रहा है, अनबैलेंस फोर्स लग रहा है। समझ में आया? क्लियर हो गया? ओके, एक और एग्जांपल देखते हैं। अगर हम लोग एग्जांपल टू की बात करें, जैसे ये बॉल है, ये बॉल को आपने थ्रो किया तो ये बॉल क्या है, मोशन कर रही है। देख, देखो कुछ समय बाद जाके ये क्या हो जा रही है, स्टॉप हो जा रही है। अब ये जो स्टॉप हो गई ना, यहाँ पर आके ये स्टॉप हो जा रही है, तो स्टॉप होने का कारण क्या है, बेसिकली, ये क्या थी, स्टार्टिंग से मोशन में थी, लेकिन ये जिस फ्लोर पे जा रही है वहाँ से एक फोर्स लग रहा है जो कि इसको अपोज कर रहा है, जो कि कौन सा फोर्स है, फ्रिक्शनल फोर्स। फ्रिक्शन के कारण जब तक इसका जो मूविंग फोर्स है वो ज़्यादा था फ्रिक्शन फोर्स से, तब तक वो मूव करी। फिर यहाँ पर आके क्या हो गया, जो इसका फ्रिक्शनल फोर्स है और जो मूविंग जो फोर्स अप्लाई किया था इसको मूव करने के लिए, वो दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए, तो यहाँ पर आके वो रुक गई। If we throw a ball on ground it stops after some time. This is due to force of friction which opposes motion of ball.
This force of friction is more than the force of ball, it is unbalanced. Okay, मतलब इनिशियली फोर्स क्या था, अनबैलेंस था, जो इस पर फोर्स लग रहा था, फिर बाद में जाके वो बैलेंस हो गया, इस वजह से रुक गई। समझ में आया? अब जो ऑब्जेक्ट होता है ना, उनकी एक प्रॉपर्टी होती है, उसको हम लोग बोलते हैं इनर्शिया। बेसिकली इनर्शिया क्या होता है, it is a property of a body by which it resist changes. मतलब बॉडी की वो प्रॉपर्टी होती है जिसके कारण जो हमारी बॉडी में जो चेंजेस होते हैं, मतलब हम लोग ये इंटरनल चेंजेस की बात नहीं कर रहे हैं, बॉडी का मूवमेंट और किसी भी बॉडी की बात कर रहे हैं ना, कोई कार हुई, ह्यूमन बॉडी हुई, या फिर प्लांट हुआ, ट्री हुआ, एक्स वाई जेड, है ना। तो उसकी बॉडी में कोई चेंज ना हो, उस चेंज को रोकने के लिए उनके पास एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम बोलते हैं inertia. This change may be change in state of rest और change in state of motion. और इसके कारण क्या होगा, या तो ऑब्जेक्ट मतलब जो अगर मोशन में है तो इनर्शिया के कारण क्या होगा, वो मोशन में ही रहेगा, मतलब इनर्शिया ही ऐसा करेगा। और रेस्ट में है तो वो उसे मोशन में आने से रोकेगा, मोशन में है तो रेस्ट में आने से रोकेगा। ओके, समझ में आया ये प्रॉपर्टी समझ में आई। इसके बाद इसके एग्जाम्पल देखते हैं। When a car starts suddenly, passenger moves backward. मतलब एक कार जब स्टार्ट होती है तो आप देखते होंगे, आप अचानक से आपको जर्क लगता है पीछे की तरफ। ओके, ऐसा क्यों होता है देख लेते हैं। When a car start suddenly, the lower part of the body which is in contact with the car is in motion. जो कि कार देखो, अगर मैं इसकी बात करूं, ओके, इसका जो लोअर पार्ट है वो कहाँ है, ये बस में आके स्टैंड हो गया, तो लोअर पार्ट क्या है, बस के साथ कनेक्टेड है, जबकि जो ऊपर वाला पार्ट है वो तो कनेक्टेड नहीं है ना बस के साथ। तो क्या हुआ, जब ये बस फॉरवर्ड मूव होती है, मतलब जैसे ही स्टार्ट किया तो आगे की तरफ जाएगी। अब इसका जो ऊपर वाला बॉडी का पार्ट था वो क्या था, रेस्ट में था, और नीचे वाला पार्ट क्या आ गया, मोशन में आ गया, इस वजह से ये क्या हो गया, पीछे चले गया। तो यही बोल रहा है, lower part of the body which is in contact with the car is in motion but the upper part is still at rest. लेकिन जो अपर पार्ट है ना वो अभी भी क्या है, रेस्ट पर है, ड्यू टू इनर्शिया, इनर्शिया के कारण। Hence the passenger moves backward. समझ में आया, इसका जो नीचे वाला पार्ट है वो तो आगे की तरफ जाता है, लेकिन ऊपर वाला पार्ट अपनी जगह पे रहता है, इस वजह से क्या हो जाता है, वो पीछे की तरफ उसे एक जर्क फील होता है। एक और एग्जाम्पल की बात करें, देखो आपको इस एग्जाम्पल को देख के बड़ा मज़ा आएगा। ओके, जैसे इसने ब्रेक लगाया तो वो जो लड़की बैठी थी वो क्या हो गई, गिर गई। मतलब अचानक से एक फोर्स लगा, उसकी बॉडी क्या थी अभी, जो इनर्शिया था वो रेस्ट वाले पोजीशन में था, और जैसे ही ब्रेक लगाया तो ये अंदर चले गई, है ना। When the car applies brake, passenger get pushed forward. When a car stop suddenly, the lower part of the body which is in contact with the car stops, है ना। लोअर पार्ट जो क्या था बॉडी, कार की बॉडी के साथ कांटेक्ट में था वो स्टॉप हो जाता है, बट द अपर पार्ट, लेकिन जो अपर पार्ट था वो तो मोशन में था due to inertia. And the passenger is pushed forward. तो उसके मतलब ऊपर वाले पार्ट के कारण, बॉडी के ऊपर वाले पार्ट के कारण वो फॉरवर्ड की तरफ पुश हो जाती है। एक और एग्जाम्पल, अब देखो ये क्या है, बेसिकली एक बेडशीट है जिसको हमने हैंग किया हुआ है और इसको क्या कर रहे हैं हम लोग, डंडे से इस पर मतलब इसको हिट कर रहे हैं। तो जैसे इसको हिट कर रहे हैं तो हो क्या रहा है कि ये जो बेडशीट है इस पर कुछ डस्ट के पार्टिकल्स हैं। तो हमने क्या किया, देखो डस्ट के पार्टिकल और बेडशीट दोनों इनिशियली रेस्ट पे थे और जब हमने इसको हिट किया तो जो बेडशीट है वो क्या हुआ, बेडशीट ये जो है या ब्लैंकेट बोलो, ये मोशन में आ गई। ओके, अब ये मोशन में आई लेकिन इस पे जो डस्ट पार्टिकल थे वो तो रेस्ट में थे ना। तो हुआ क्या, जब आपने इसको हीट किया तो बेडशीट मोशन में आके पीछे चली गई और जो डस्ट पार्टिकल थे वो अपनी प्लेस पे ही रह गए। ओके, इस एग्जाम्पल को ध्यान से देखो और समझो। When hanging carpet is beaten with stick dust fall off. When carpet is beaten it comes in motion. Okay, यहाँ पे इन लोगों ने एक कारपेट लिया है और सेम एग्जांपल आप ब्लैंकेट या बेडशीट के साथ भी कर सकते हो। When carpet is beaten it comes in motion but the dust particles remain at rest. किसके कारण? इनर्शिया के कारण। Thus dust falls off due to force of gravity. समझ में आ गया। फिर हम लोग एक और एग्जांपल लेते हैं। When a tree shaked vigorously, मतलब एक पेड़ को हम अचानक से हिलाएँ तो होता क्या है, पेड़ मोशन में आ जाता है लेकिन उसकी जो लीव्स हैं और उसके जो फ्रूट्स हैं वो मोशन में नहीं आते हैं, इस कारण वो क्या हो जाते हैं, गिर जाते हैं। समझ में आया। When a tree is shaken, it comes in motion, but the fruits and leaves remains in rest due to inertia. Thus, they fall off due to the force of gravity. तो ये क्लियर हुआ आपको। बाकी कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे। ये एग्जाम्पल्स आपको क्लियर हो गया तो ठीक है। अभी तक आपको क्या करना है, जो हमने टॉपिक पढ़ा है उसको रिवाइज़ करो और जो पहला चैप्टर था मोशन उसके न्यूमेरिकल्स आपको सॉल्व करना है। तो आप लोग के पास बुक होगी, उससे न्यूमेरिकल्स सॉल्व करो। उसके अलावा मैं कुछ और भी न्यूमेरिकल्स आपको दे दूंगा बाद में। Okay okay students, will meet in the next class. Bye bye.